पुशत्या आगई ओम शान्ती आज नवरात्र का पाँचवा दिन है और भारत भर में सकंद माता का पूजन हो रहा है सकंद माता जिसकी गोद में बालक सकंद दिखाया हुआ है इसलिए उन्हें सकंद माता कहा गया है नारी का ये स्वरूप जब वो जन्म देती है एक बालक को तो कहा जाता है एक बालक के जन्म के साथ नारी का भी एक नया जन्म होता है जहां उसके अंदर संपूर्ण परिवर्तन आता है मम्ता जागरत होने लगती है वातसलिय भाव जागरत होता है और सने की शक्ती के आधार से वो अपने बच्चों को सुसंसकारित करने लगती है एक नारी जब मा के रूप में परिवर्तित हो जाती है अर्थात वही सकंद माता है जिसकी पूजा लोग नवरात्र में करते हैं कहा जाता है कि मा सकंद की पूजा करने से परिवार के अंदर आशिरवाद प्राप्त होता है तो इसलिए ये स्वरूप भी नारी का इतना सम्मानिय पूजनिय है क्योंकि जब वो परिवार के वृद्धी करती है और अपने बच्चे को स्नेह की पालना देते हुए नियारी और प्यारी हो करके उनके अंदर स्रेष्ट संसकारों का सिंचन करती है तो वो स्रेष्ट संसकारों का सिंचन करने के लिए धैर्यता चाहिए वो वादसल्य चाहिए और साथ ही साथ हर रिती से बच्चों को एक मा के प्यार की आचल की उसको सुरक्षा मिलती है परन्तु आज की दुनिया में देखा जाता है कि जहां नारिया भाग रही है जीवन के अंदर आगे बढ़ने के हिसाब से या पैसे कमाने के लिए तो कहीं न कहीं उसका वादसल्य भाव छूटता जा रहा है और वादसल्य की कमी होने के कारण जिस तरह का संसकार बच्चों के अंदर आना चाहिए वो संसकार दे नहीं पा रही है और इसी लिए वो परिवार का स्रिजन तो कर लेती है लेकिन स्ने और संसकारों की पालना नो होने कारण वही बच्चे उस मात पिता का नाम बदनाम करने में भी देर नहीं करते हैं तब कहीं उसको एसास होता है कि आज इस बच्चे को जो संसकार देना चाहिए था मुझे वो मैंने नहीं दिया उस समय शायद बहुत देर हो चुकी होती है आज हम देखते हैं बच्चों को जब अच्छे संसकार नहीं मिलते हैं तो किस प्रकार कई बुरी आदतों में हस जाते हैं बुरी कि शिकार हो जाते हैं और फिर उसके बाद कितना भी और बच्चों को वातस लाने का प्रैत्न करें तो भी वो बच्चे व उस कि आदतों से वापस नहीं आते हैं नवरात्र का ये पांचवा दिन हमें बहुत बड़ा संधेश दे रहा है कि अपने बच्चों की जिम्मेवारी उसको संसकार देने की जिम्मेवारी उसकी स्नेय से पालना देने की जिम्मेवारी को निभाना है ताकि एक बहुत सुन्दर स्रिष्टी का निर्मान कर सकूँ